गुरुदेव और मागैत्री के चर्ण में कुटी-कुटी नमन आप सभी को प्रणाम गुरुदेव ने एक जगा कहा है कि मैं मूर्तियों में नहीं मेरे द्वारा लिखित साहित्य में हूँ मुझे पूजने की नहीं पढ़ने की जरूरत है इसलिए यदि आप गुरुदेव की सच्ची सेवा करना चाहते हैं तो उनके साहित्य को पढ़ें और पढ़ाएं आईए अब जानते हैं सरसुती गायत्री का मंत्र प्रयोग किस तरह से करें ताकि हमको सिध्य और सफलता प्राप्थ हो आसफलता, निराशा, चिन्ता और खिन्नता उत्पन करने वाली परिस्तिती पर विजए प्राप्थ करके सफलता का आशा जनक वातावरण उत्पन करने की स्थिती उत्पन करने में सरस्वती शक्ती का विशेश महत्व है बुद्धी व्रद्धी में अभीष्ट वस्तों की प्राप्ती में सुक्षान्ती में परिक्षा में उत्रीन होने के लिए सरस्थी गायत्री का प्रयोग किया जाता है सरस्थी गायत्री मंत्र इस तरह से है ओम सरस्थे विद्महे ब्रह्म पुत्रे धीमही तन्नु देवी प्रचोद्यात इस मंत्र के साथ किन वस्तों के हवन का क्या पढ़िनाम होता है इसका विवरण हम आपको देते हैं मंत्र की रस का पान करदी से चिर ग्रहनी बुद्धी में व्रध्धी होती है। सरसुती गायत्री मंद्र के साथ एक लाख घी की आहुती देने से शब कामों की सिध्धी होती है। पंच गव्य पीकर एक लाख जब करनी से इस मन्ड शक्ति की व्रथी होती है। पीपल की समिधाओं से हवन करने पर युद्ध में विजय प्राप्ति होती है इस मंदर के साथ। यदि इसी मंदर का उप्योग आप आग की समिधाओं से हवन करने पर करें तो सर्वत्र ही विजय होती है। सरस्टी गायतरी मंत्र का जाप करते हुए घी मिलाकर तिलों में एक लाख आहूतियों का हवन करने से सब कामों की सफलता होती है तथा परम सिध्धी की प्राक्ति होती है जो दुज गिलोई की समिधाओं को दूद में डुबोकर हवन करता है वह संपूर्ण बाधाओं से वि गी इन तीनों को मिलाकर लाजा यानि खील से साथ दिन तक हवन करने से वर को सुन्दर कन्या प्राप्त होती है और इसी विधी से हवन करे अगर कन्या तो उसे इक्षित वर की प्राप्ती होती है गायत्री की सरसुती शक्ती हवन करने से सर्व कामनाय पूरी करती है तो यहें सरसुती गायत्री मंत्र की कुछ प्रियोग हवन विधी के साथ तो यदि आप इन हवन विधियों के साथ इस मंत्र कजाप करते हैं आपकी कामनाय पूरी हो सकते हैं और आपको सफलता प्राप्त ह हो सकती है तो अगर आपको यह जानकरी पसंद आए तो प्लीज लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें और बैल क्या इकन पर क्लिक करके और पर क्लिक करना ना भूलें धन्यवाद